मित्रों, पाप कर्म का फल अवश्य मिलता है, हम सभी जानते हैं, किंतु Mahabharat की इस कथा में इसे बड़े ही सटीक ढंग से बताया गया है। आइए सुनते हैं Mahabharat की अद्भुत कथाएं, धारावाहिक 5, कथा 37, पाप कर्म का फल अवश्य मिलता है। प्राचीन काल में एक राजा सोमक हुए। उनके 100 रानियां थीं, किंतु उन्हें पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही थी। राजा ने अनेक उपाय किए, किंतु असफल रहे। वृद्धावस्था होने पर भी वे पुत्र के लिए यत्नशील रहे और फिर किसी एक स्त्री से एक पुत्र की उन्हें प्राप्ति हुई, जिसका नाम जंतु था। जंतु बचपन से ही सभी रानियों का लाडला था। एक दिन की बात है, एक चींटी ने उसके कटिभाग को डस लिया। वह तीव्र स्वर में रोने लगा। उसकी सभी माताएं उस चींटी को जंतु के शरीर से हटाकर तीव्र स्वर में रोने लगी। चूंकि उन्हें बड़ा कष्ट हुआ था कि उनके एक ही पुत्र था और वह भी कठिनाई में था। तब सभी माताएं आर्तनाद करने लगीं। राजा सोमक उस समय सभा भवन में थे। उन्होंने आर्तनाद सुना तो विह्वल हो गए और कहा, यह क्या अनर्थ हो गया। और उन्होंने तत्काल ही द्वारपाल को बात का पता लगाने भेजा। द्वारपाल ने आकर सारा वृत्तांत सुना दिया तो राजा चिंतित हो गए। उन्होंने मंत्रीगणों से कहा, मैंने पुत्र की इच्छा से 100 रानियों से विवाह किए, किंतु मुझे मात्र एक ही पुत्र प्राप्त हुआ। यदि उसे कुछ हो गया तो मेरा जीना असफल हो जाएगा। मंत्रियों ने कहा, महाराज, पुरोहित जी के पास इसका कोई न कोई उपाय अवश्य होगा, आप उनसे मंत्रणा कीजिए। राजा ने कहा, उचित है, और तत्काल ही पुरोहित को बुला भेजा। उसके आने पर राजा ने कहा, द्विजश्रेष्ठ, मेरी एवं रानियों की अधिक अवस्था बीत गई है, किंतु अभी तक हम सभी के प्राण एक पुत्र में ही बसते हैं। क्या कोई ऐसा उपाय हो सकता है कि हमारे 100 पुत्र हो जाएं? तब चाहे वो कर्म महान हो, लघु हो अथवा दुष्कर। पुरोहित ने कहा, राजन, ऐसा कर्म अवश्य है कि जिससे आपको 100 पुत्र हो सकते हैं, किंतु क्या आप कर पाएंगे?
राजा ने कहा, भगवान, आप मुझे बताइए, मैं अवश्य करूंगा, चाहे वह करने वाला हो अथवा न हो। पुरोहित ने कहा, ठीक है राजन, इसके लिए एक यज्ञ करना होगा जिसमें आपके इस पुत्र जंतु की आहुति देनी होगी, जिससे आपको 100 पुत्र प्राप्त होंगे। राजा सोमक ने कहा, जीवित पुत्र की आहुति क्या उचित होगा? पुरोहित ने कहा, राजन, यही एक उपाय है। साथ ही आपका यह पुत्र भी पुनः पैदा होगा, जिसकी बाईं पसली पर एक सुनहरा चिन्ह होगा। फिर राजा ने यज्ञ की तैयारी शुरू कर दी। रानियां बेहाल हुई जा रही थीं कि उस नन्हे से बच्चे की बलि दी जा रही थी। वे उसे पकड़ पकड़ कर अपनी ओर खींचकर सीने से लगा लगा कर करुण विलाप कर रही थीं, किंतु होनी को कौन टाल सकता था। उस पुरोहित ने जंतु को रानियों से बलात् खींचकर उसके टुकड़े टुकड़े कर डाले और उन्हें विधि पूर्वक यज्ञ की अग्नि में डाल दिया। चर्बी की गंध से सभी रानियां मूर्छित होकर धरती पर गिर पड़ी और इसके प्रभाव से वे सभी गर्भवती हो गईं। प्रसव काल के बाद राजा सोमक को 100 पुत्र प्राप्त हुए। राजा का पुत्र जंतु अपनी माता के गर्भ से पुनः पैदा हुआ, जो सभी रानियों का प्यारा था। उसकी पसली पर सुनहरा चिन्ह था और वही सभी पुत्रों में श्रेष्ठ था। समय के साथ पहले पुरोहित और फिर राजा सोमक परलोकवासी हो गए। जब राजा सोमक यमलोक पहुंचे तो उन्होंने देखा कि पुरोहित जी घोर Narak ki aag में पकाए जा रहे थे। राजा ने पूछा, ब्राह्मण, आप Narak ki aag में क्यों पकाए जा रहे हैं? पुरोहित ने कहा, राजन, मैंने जो पुत्र प्राप्ति के लिए आपसे यज्ञ करवाया था, यह उसी कर्म का फल है। राजा सोमक को दुखी देखकर यमराज ने कहा, कर्ता को कर्म का फल भोगना ही पड़ता है और उस यज्ञ कर्म का कर्ता यह पुरोहित ही था। तुम भी इस कर्म में कुछ अंश तक भागीदार थे, अतः तुम्हें भी अपने उस कर्मांश का फल भोगना ही होगा। फिर उन दोनों को ही Narak ki aag में तपना पड़ा। मित्रों, पाप कर्म का फल अवश्य मिलता है, इससे कोई भी बच नहीं सकता। मिलते हैं एक और अद्भुत कथा के साथ। तब तक आप सुखी और सानंद रहें। जय भारत।